Red sauce बनाने के लिए सबसे पहले tomatoes को इस तरह से cut करके हम गरम पानी में boil करेंगे एक red chili भी उसमें डाल कर बॉयल करेंगे उसके बाद उसे peel करके mixer jar में डाल कर बढ़िया से grind कर लेंगे to get a fine paste then एक pan गरम करेंगे उसमें थोड़ा butter डालेंगे आप थोड़ा सा ओईल भी डाल सकते है, ओलिव ओईल या फिर रिफाइन ओईल देन इस बटर को गरम होने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा गार्लिक क्रश किया हुआ या फिर ग्रेट किया हुआ देन गार्लिक को अच्छे से स्टर करेंगे जब थोड़ा करम हो जाए उसके बाद इसमें डालेंगे एक कप प्यार्ड उसे भी अच्छे थाड़ से हम मिक्स करेंगे जैसे ही ये प्यार्ड पकने लगे इसमें हम सीजनिंग डालेंगे हम इसमें रेट चिली डालेंगे, चिली फ्लेक्स औरिग्यानो डाल सकते हैं, सॉल्ट डालेंगे और थोड़ी सी थम गोल्की यानि की काले मिर्ज डालेंगे, चलिए एक एक तरके डालते हैं, सबसे पहले इसमें जाता है चिली फ्लेक्स, अगर अब ज्यादा तीखी पसंद अब इसमें जाएगा काली मिर्च और स्वाद अनुसार नमक इसे भी अच्छी से मिक्स कर लेंगे गयाट को एकडम मीडियम पील रखेगा वरना इसमें गार्लिक और अनियन जल जाएगा अब इसमें पीसी ली तमार्टर को हम दाय के अच्छे से मिक्स करके पकाएगे जब तक कि वो थिक न हो जाए स्टर करके बरिया से मिक्स करके बहुत ही अच्छा गार्लिक का फ्रेश पर आएगा जैसे यह ठिक हो जाएगी हम बन करतेंगे